नमस्कार, मैं गोविंद मीणा, Kendriya Vidyalaya Jetpur. इस वीडियो में हम क्लास सिक्स का ज्योग्राफी का chapter two globe, latitudes and longitudes को स्टडी कर रहे हैं। तो ये हमारा इस चैप्टर का दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में हमने टॉपिक नंबर वन से लेके टॉपिक नंबर जो फाइव तक है उनको स्टडी किया था। तो पहला वाला जो वीडियो है हमारा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो हमने जो पहले वाले वीडियो में स्टडी किया था वो किया था ग्लोब को, एक्सिस ऑफ the earth को, Latitudes को, जो इम्पोर्टेंट जो Latitudes है उनको, और heat zone of the earth को हमने पहले वाले वीडियो में स्टडी किया था। इस वाला जो ये वाला जो वीडियो है, इस वाले वीडियो में हम सिक्स टू नाइन जो टॉपिक है उसको स्टडी करेंगे। तो सिक्स में जो हमारा पहला टॉपिक होगा what are longitudes, जो देशांतर होते हैं वो क्या होते हैं, लॉन्गिट्यूड्स और जो टाइम है इनके रिलेशन को हम स्टडी करेंगे। इसके बाद यूज ऑफ Latitudes, यानी अक्षांश और जो देशांतर है, लॉन्गिट्यूड्स एंड जो Latitudes है उनका क्या यूज होता है, है ना। इसके अलावा हम लास्ट में देखेंगे जो स्टैंडर्ड टाइम है ना उसके बारे में भी हम स्टडी करेंगे। अ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले जनरल इन्फॉर्मेशन है। जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं तब आपको ज्योग्राफी की जो आपकी टेक्स्ट बुक है, है ना, क्लास सिक्स की, वो आपके पास रखनी है। और दूसरा जो वीडियो में ये जो डिस्क्रिप्शन लिखा होता है इसको आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लें, ठीक। सो हमारा सिक्स टॉपिक था, हमारा सिक्स टॉपिक है what are longitudes, यानी देशांतर क्या होते हैं। लॉन्गिट्यूड्स को हिंदी में क्या कहा जाता है, देशांतर। तो देखो जिस प्रकार से, जिस टाइप से Latitudes क्या थे, Latitudes यानी अक्षांश क्या थे, जो इक्वेटर है ना, इस इक्वेटर के, इस इक्वेटर के जो पैरेलल नॉर्थ पोल की तरफ भी और साउथ पोल की तरफ भी जो सर्कल है, इन सभी सर्कल को क्या कहा जाता है, Latitudes. उसी तरीके से नॉर्थ पोल से साउथ पोल या साउथ पोल से जो नॉर्थ पोल में जो इमेजनरी लाइंस हैं जिनको खींचा गया है, काल्पनिक रूप से इन लाइंस को खींचा गया, गया कहाँ से, पोल टू पोल, एक पोल से दूसरे पोल को, तो उनको कहा जाता है लॉन्गिट्यूड्स या देशांतर। एक प्रकार से जो अर्थ का जो ग्लोब है उसमें जो वर्टिकल लाइन है, कौन सी लाइन, वर्टिकल लाइन, ऊर्ध्वाधर जो रेखाएँ हैं उनको कहा जाता है लॉन्गिट्यूड्स। जिस तरीके से जो Latitudes थे हमारे, मतलब अक्षांश थे, अक्षांश कितने थे, जीरो डिग्री से नॉर्थ पोल तक थे नाइन्टी डिग्री, जीरो डिग्री से साउथ पोल तक थे नाइन डिग्री, तो टोटल कितने हो गए थे वन हंड्रेड एटी डिग्री। तो उसी तरीके से जो देशांतर भी है, देशांतर भी उसी तरीके से सबसे जो बीच में जीरो डिग्री जो ग्रीनविच लाइन कहते हैं इसको, जो सबसे मिडिल में है ना, उसको जीरो डिग्री ग्रीनविच लाइन कहते हैं। तो इस ग्रीनविच लाइन के ईस्ट पार्ट की तरफ, जिसको ईस्टर्न हेमिस्फीयर भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है, पूर्वी गोलार्ध। और इसी ग्रीनविच लाइन के वेस्टर्न में यानी पश्चिम में उसको कहा जाता है वेस्टर्न हेमिस्फीयर। तो दोनों तरफ 180 डिग्री लाइंस तो इस तरफ है और 180 डिग्री लाइन ही इस तरफ है, यानी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी 180 डिग्री लाइंस है और जो वेस्टर्न हेमिस्फीयर है उसमें भी 180 डिग्री लाइंस है। तो जो टोटल लॉन्गिट्यूड्स है, है ना, जो देशांतर है टोटल, तो वो कितने हो गए, 360 डिग्री लॉन्गिट्यूड्स। तो टोटल जो देशांतर रेखाएं हैं उनकी संख्या कितनी है, 360 डिग्री लॉन्गिट्यूड्स। ठीक, तो देखो इसके अलावा प्राइम मेरिडियन, प्राइम मेरिडियन जो लाइन है ना, ये जो ग्रीनविच लाइन है, ये इसको ग्रीनविच जो लाइन है ना जीरो डिग्री यानी इसको प्राइम मेरिडियन भी कहा जाता है। इसी जीरो डिग्री लाइन से पूर्व की तरफ 180 है और इसी जीरो डिग्री लाइन के पश्चिम की तरफ वन, 180 डिग्री लाइन है। इसके अलावा जो 180 जो लॉन्गिट्यूड्स है, ये जैसे इस तरफ जीरो डिग्री है ना इस तरफ, तो जो इसके अपोजिट साइड में जो ग्लोब होगा, ग्लोब के अपोजिट साइड में जो है ना वो है 180 डिग्री लॉन्गिट्यूड्स। तो दोनों जो है ना अर्थ को इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है दोनों lines, zero degree Greenwich line prime meridian जिसे कहा जाता है, और जी 180 डिग्री जो लाइन है वो इसको टोटल डिवाइड इसमें डिग्री में डिवाइड करती है। ठीक, तो ये हमारे होंगे लॉन्गिट्यूड्स या देशांतर। अब देखो लॉन्गिट्यूड एंड टाइम। अब जैसा कि हमने इससे पहले स्टडी किया था कि जो अक्षांश होते हैं ना, जो Latitudes होते हैं, Latitudes का रोल क्या है, तो लेटीट्यूड से ही हमें पता लगा कि अर्थ में कौन-कौन से टेम्परेचर जोन है। जैसे मान लो ये, ये जीरो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, ये दोनों जो Latitudes है ना, इनके बीच का जो जोन है ना वो टोरिड जोन है। तो ये दोनों जोन के से ही पता लगा ना मैं, जो Latitudes है ना उसका काम क्या है, टेम्परेचर जोन को बताना है, यहाँ कहाँ पे कितना ताप टेम्परेचर होगा, कहाँ पे कोल्ड कंडीशन होगी। ये काम किसका था, इस किसकी सहायता से हम जानते हैं, Latitudes की सहायता से। उसी तरीके से जो लॉन्गिट्यूड्स है ना, लॉन्गिट्यूड्स की मदद से हम टाइम की कैलकुलेशन करते हैं। जो हमारी अर्थ है, हमारी अर्थ का जो ग्लोब है या जो हमारा वर्ल्ड मैप है, उसमें हम जो टाइम की कैलकुलेशन करते हैं ना, जो मेजर करते हैं, वो किसकी सहायता से करते हैं, किसकी हेल्प से करते हैं, लॉन्गिट्यूड की हेल्प से। तो जो हमारा पूरा अर्थ का मैप है या जो ग्लोब है, उसको हमने टोटल 180 डिग्री में डिवाइड कर रखा है, सॉरी 360 डिग्री में डिवाइड कर रखा है, जिसके बिल्कुल मिडिल में, सेंटर में, बिल्कुल सेंटर में प्राइम मेरिडियन लाइन है जीरो डिग्री। इस प्राइम मेरिडियन लाइन के ईस्ट की तरफ भी 180 डिग्री लाइन है, इसके वेस्ट की तरफ भी 180 डिग्री लाइन है। अब देखो टाइम की कैलकुलेशन किस तरीके से की जाती है इससे, तो देखो हम the best means of measuring time is by the movement of earth, moon and planets. तो जो टाइम की जो सही कैलकुलेशन होती है ना, उसका सही मेजरमेंट किससे निकाल सकते हैं हम, जो हमारी जो अर्थ है ना, जो अपने एक्सिस पे घूमती है। जैसे हमने इससे पहले जो एक्सिस ऑफ the earth को स्टडी किया था इससे पहले वाली वीडियो में, ये ये हमने स्टडी किया था। तो ये जो एक्सिस ऑफ the earth है ना, इसमें ये अर्थ रोटेशन कर रही है। तो ये जो वेस्ट टू ईस्ट जो घूमती है, इसको समय लगता है ट्वेंटी फोर आवर। कितना टाइम लगता है? ट्वेंटी फोर आवर, यानी चौबीस घंटे इसको वेस्ट टू ईस्ट घूमने में समय लगता है। तो देखो जो ये जो है ना, sun regularly rise and sets every day and naturally it is best time keeper throughout the world. तो हमने जो हमारा कैलेंडर बनाया या फिर जो हमारी क्लॉक है वो किस पे डिपेंड है, वो है सन पे, सन की राइजिंग और सन के सेट होने पे। तो जो दिन रात क्यों होते हैं, जो अर्थ अपने, अपने जो रोटेशन है ना, ये इस तरीके से जो रोटेशन करती है ना अर्थ, ये, ये इस तरीके से। तो जिस देखो इस तरफ जो सन है ना उसकी लाइट है, तो इस रीजन में यहाँ पे दिन होगा। तो सन की जो लाइट आती है ना उसी से हम दिन और रात का विभाजन करते हैं, डिवाइड करते हैं उसको। तो जो ये जो इसी से हम जो टाइम की कैलकुलेशन भी करते हैं। तो देखो यहाँ पे ये कह रहे हैं the earth rotates from west to east, पश्चिम से पूर्व की तरफ अर्थ जो है ना वो रोटेट करती है। Those place east of Greenwich will be ahead of Greenwich time, those to west will be behind it time. अब देखो इसमें बड़ी सिंपल सी चीज़ है, कोई कंफ्यूजिंग का ही काम नहीं है। ये ग्रीनविच लाइन है, जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड लाइन है, कौन सी? ये वाली है ना, इसको जीरो डिग्री देशांतर हम रेखा कह देंगे। तो इस लाइन के वेस्ट का जो पार्ट है, यानी पश्चिम का जो पार्ट है, जिसको हम पश्चिमी गोलार्ध भी कहेंगे या फिर वेस्टर्न हेमिस्फीयर भी कहेंगे, ये जो होता है ना ग्रीनविच के इसकी तरफ का जो टाइम है ना वो माइनस में चलता है। किसमें चलता है? माइनस में, यानी ये जो समय है ना पीछे चलता है, ठीक। और अगर हम इस ग्रीनविच लाइन के ईस्ट में जाएंगे, यानी पूर्व की तरफ जाएंगे, पूर्व की तरफ जाएंगे तो ये जो समय है ना ये अहेड होता है, ये पहले चलता है, यानी ये आगे चलता है। तो इस तरह जो टाइम होगा ना उसको हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो ये जो जैसे ही हम ग्रीनविच लाइन के ग्रीनविच लाइन के पश्चिम की तरफ या पश्चिमी गोलार्ध की तरफ जाएंगे तो जो टाइम है वो क्या होगा, माइनस होगा। और जैसे ही हम ग्रीनविच लाइन के पूर्व की तरफ जाएंगे या पूर्वी गोलार्ध की तरफ जाएंगे या ईस्टर्न हेमिस्फीयर की तरफ जाएंगे तो जो टाइम है ना वो क्या होगा, प्लस होगा। अब देखो आपको ये थोड़ा अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन ये बिल्कुल आसान है, एकदम सिंपल है। इसको भी और भी ज़्यादा सिंप्लीफाई हम करेंगे। सबसे पहले हमें क्या चीज़ समझनी है कि ये ग्रीनविच लाइन है, जीरो डिग्री ग्रीनविच लाइन। इस मैप को आप वो और भी अच्छे से देखना चाहो तो टू पॉइंट एक जो फिगर है ना हमारी टेक्स्ट बुक में, जो ज्योग्राफी की बुक में, उसमें देखो, ये हमारी क्लास के बच्चा जो है प्रीत राठौड़ ने इसको बनाया था, ठीक। तो ये हमें सबसे सिंपल चीज़ यहाँ पे ये चीज़ समझ में आती है कि जो जीरो डिग्री ग्रीनविच लाइन है, जीरो डिग्री ग्रीनविच लाइन, इसके ईस्ट की तरफ जाएंगे तो जो टाइम है ना वो प्लस होगा, यानी कि आगे चलेगा। और जब हम पश्चिम की तरफ जाएंगे तो टाइम जो है ना वो माइनस होगा, यानी कि पीछे की तरफ चलेगा। इतना हमने यहाँ समझ लेना है। अब जैसा कि हमने इससे पहले स्टडी किया कि जो अर्थ है ना वो 24 घंटे में स, अपने ही एक्सिस पे चारों तरफ घूम लेती है। देखो ये जो ये जो अर्थ रोटेशन कर रहे हैं ना, ये अर्थ ये अर्थ जब रोटेशन करती है ना तो 24 आवर में रोटेशन कर लेती है। ठीक, पहली चीज़ ये हो गई हमारे पास। दूसरी चीज़, जब हमने लॉन्गिट्यूड्स को स्टडी किया तो हमने ये जाना कि टोटल जो अर्थ है ना उसमें टोटल कितने लॉन्गिट्यूड्स हैं, 360 डिग्री लॉन्गिट्यूड्स, यानी 360 लॉन्गिट्यूड्स है। तो जब ये अर्थ 24 घंटे में चार अपने ही एक्सिस पर रोटेशन करती है तो जो लॉन्गिट्यूड्स है ना उन 360 डिग्री 360 जो डिग्री है ना लॉन्गिट्यूड्स, इनको भी वो रोटेट कर लेती है, यानी कि 360 डिग्री घूम जाती है कितने घंटों में, 24 घंटों में, 24 आवर में। तो इसका मतलब क्या निकलता है, इसका मतलब ये निकलता है कि 15 डिग्री का मतलब होगा एक घंटा। देखो सिंपल सी बात है, 360 डिग्री का मतलब क्या हो रहा है, 24 आवर, 360 डिग्री का मतलब हो रहा है 24 आवर। उसी प्रकार से अब एक घंटे का मतलब क्या होगा, तो वन का वन से डिवाइड करेंगे हम इसको तो आएगा हमारा आंसर 15 डिग्री। तो 15 डिग्री जो लॉन्गिट्यूड्स की वैल्यू होगी वो कितनी होगी, वन आवर या 60 मिनट। इसी तरीके से अब अगर हम एक डिग्री की वैल्यू निकालेंगे तो वो आएगी 4 मिनट्स। ठीक, हमें सिंपल सा इतना समझना है कि जब अर्थ अपने एक्सिस पे रोटेशन करती है, स्पिन करती है, दिन रात होते हैं, तो कितने घंटे में अपने एक्सिस में घूम लेती है, 24 घंटे में। तो जो 24 घंटे में घूमती है तो 360 डिग्री रोटेशन कर लेती है अपने ही एक्सिस पे। तो वो जो 360 डिग्री इक्वल जो लॉन्गिट्यूड्स है ना, टोटल कितने लॉन्गिट्यूड्स है, देखो हमने यहाँ पे देखा था कि टोटल जो लॉन्गिट्यूड्स है ना वो कितने हैं, वो है 360 डिग्री लॉन्गिट्यूड्स है ना। तो ये जो 360 डिग्री लॉन्गिट्यूड्स है ना, इनको ये चारों तरफ घूमती है कितने समय में, 24 घंटे में, यानी 24 आवर में। तो 15 डिग्री का मतलब क्या हो जाएगा, एक आवर है ना, और एक डिग्री का मतलब हो जाएगा 4 मिनट। अब अब बड़ा मजा आएगा, अब बिल्कुल ईजी हो जाएगी चीज़ें। अब देखो when it is, अब इसको हम एग्जाम्पल की सहायता से समझेंगे। जब when it is twelve noon at Greenwich, Greenwich कौन सी लाइन है, बिल्कुल जो हमारी अर्थ का जो मैप है उसके बिल्कुल मिडिल में ये, ये वाली लाइन है। जब यहाँ दिन के 12 बज रहे होंगे, कब के, दोपहर के 12, यानी ट्वेल्व ओ क्लॉक होगा, कब का, बिल्कुल नून का। तो देखो अगर हम ईस्ट की तरफ जाते हैं यानी पूर्व की तरफ जाते हैं, 15 डिग्री पूर्व की तरफ जाते हैं, तो जैसा कि हमें पता है कि 15 डिग्री का मतलब क्या है? वन आवर, और वन आवर में कितना मिनट होता है? सिक्सटी मिनट, और एक डिग्री में कितने मिनट होते हैं? फोर मिनट। तो हमने फिफ्टी को मल्टी मल्टीप्लाई किया फोर से, तो सिक्सटी मिनट। यानी कि जब हम पंद्रह डिग्री पूर्व की तरफ जाएंगे, इधर देखो इसमें, यहाँ पे जैसे ये ग्रीनविच है, इस ग्रीनविच लाइन से हम पंद्रह डिग्री पूर्व की तरफ जाएंगे तो यहाँ का जो समय होगा ना वो एक घंटे आगे होगा। जैसे मान लो यहाँ दिन के बारह बज रहे हैं तो यहाँ दिन के एक बजेंगे। जैसे ग्रीनविच लाइन में दिन के दोपहर के बारह बजे हुए हैं तो यहाँ पे ग्रीन, ये जो पंद्रह डिग्री हम आगे जाएंगे तो दोपहर के यहाँ पे एक बजेंगे, वन पी एम होगा। ठीक, अगर इसी तरीके से हम इस तरफ जाए पंद्रह डिग्री तो यहाँ पे सुबह के ग्यारह बजेंगे। क्या बजेंगे? सुबह के ग्यारह, क्योंकि इस तरफ जो टाइम है ना वो माइनस होगा। देखो फिर से इसको देखते हैं, जैसे मान लो the the time at fifteen degree west of Greenwich, ये बिहाइंड चलेगा यानी ये पीछे की तरफ चलेगा, तो यहाँ पे क्या टाइम होगा? इलेवन ए एम। अब देखो the time at one eighty degree it will be midnight when twelve O twelve noon at Greenwich. अब देखो जो हमारी ग्रीनविच में, ये जो ग्रीनविच लाइन है, इसमें अगर दोपहर के बारह बजे होंगे तो यहाँ पे हम इस तरफ जाएंगे तो 180 डिग्री में जाएंगे। तो 180 डिग्री का अगर उसको 180 डिग्री को हम अगर हावर्स में कन्वर्ट करेंगे यानी घंटों में कन्वर्ट करेंगे तो वो आएगा 12। तो उस समय पे वहाँ का मिडनाइट होगा, रात के 12 बजे होंगे। यानी अगर यहाँ पे दोपहर के 12 बजे हुए जीरो डिग्री में, जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड में दोपहर के 12 बजे हैं, तो जो 180 डिग्री है ना वहाँ पे रात के 12 बज रहे होंगे। देखो ये चीज़ हो गई। अभी देखो इसको और भी आसान तरीके से हम समझेंगे, बड़ा मज़ा आएगा। ये वर्ल्ड क्लॉक हमने हमारे Kendriya Vidyalaya Jetpur में इस्टेब्लिश कर रखी है। तो जैसे ये यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे आपको जीएमटी नज़र आ रहा होगा, ग्रीनविच मीन टाइम। ये जो जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है ना, ये ये वाला इधर देखिए, ये जीरो डिग्री जो लॉन्गिट्यूड है ना, ये यही होता है जीएमटी। तो देखो यहाँ पे जीएमटी का जो टाइम है ना वो कितना है, जीरो जीरो। अब देखो लंदन में प्लस वन है, प्लस वन मतलब एक घंटा आगे है। तो देखो आप ग्रीनविच में अगर आप ये जो ग्रीनविच लाइन है ना, इस ग्रीनविच लाइन के पूर्व की तरफ आप जाओगे ना तब लंदन आता है। उसी प्रकार से अगर आप इस वर्ल्ड क्लॉक में देखोगे न्यूयॉर्क को, तो न्यूयॉर्क में माइनस चार है। कितना है? माइनस चार। तो देखो ग्रीनविच लाइन के न्यूयॉर्क किस तरफ है? वेस्ट की तरफ, तो इधर क्या होगा? माइनस। और अगर हम ईस्ट की तरफ जाएंगे देखो सब में प्लस हो रहा है। देखो जैसे यहाँ मॉस्को में गए, मॉस्को रशिया की राजधानी थी, यहाँ प्लस थ्री है, है ना। अगर इंडिया में गए तो यहाँ plus five thirty, five hour thirty minutes है। इसके अलावा अगर हम टोक्यो जापान की कैपिटल में गए तो वहाँ पे प्लस नाइन है। यानी हम जीएमटी से अगर ईस्ट की तरफ जाएंगे तो जो टाइम है ना वो प्लस होगा, और अगर हम जीएमटी से वेस्ट की तरफ जाएंगे तो जो टाइम है ना वो माइनस होगा। देखो इसको आप बड़े एग्जाम्पल से समझो अभी। जैसे कि मान लो यहाँ पे दोपहर के ये टाइम हो रहा है एक बज के लगभग सत्रह, सोलह सोलह, सत्रह मिनट हो रहे हैं, है ना, एक बज के सोलह मिनट हो रहे हैं। कहाँ पे? जीएमटी में। तो देखो ये लंदन है, प्लस वन है, प्लस वन मतलब पंद्रह डिग्री ईस्ट में है ये लंदन। कहाँ पे? पंद्रह डिग्री ईस्ट में। तो यहाँ पे जो टाइम होगा ना तो प्लस वन होगा। तो देखो आप बिल्कुल दो बज के सोलह मिनट हो रहे हैं, यहाँ पे एक बज के सोलह मिनट हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे दो बज के सोलह मिनट हो रहे हैं। अब जैसे मास्को प्लस थ्री है, इसका मतलब फोर्टी फाइव डिग्री आगे है ये, है ना। जो मास्को है ना, जीएमटी क्या है, जीरो डिग्री की लाइन है। तो इस जीरो डिग्री की जो लाइन है ना, इससे फोर्टी फाइव डिग्री अहेड है, ईस्ट की तरफ है। तो यहाँ पे प्लस थ्री आएगा, यानी तीन घंटे आगे है। तो देखो यहाँ पे आप टाइम को देखोगे ना, तो यहाँ जब एक बज के सोलह मिनट हो रहे हैं, तो यहाँ चार बज के सोलह मिनट हो रहे हैं, तो तीन घंटे आगे है। उसी तरीके से जो जीएमटी है, जीएमटी से जो हमारा जो इंडिया का जो टाइम है, जीएमटी से जो हमारा इंडिया का जो टाइम है ना, वो है साढ़े पाँच घंटे आगे। इसका मतलब जो हमारा जो है ना डिग्री, वो वैल्यू आएगी लगभग eighty degree point eighty degree thirty minute, eighty degree thirty minute, तब जाके साढ़े पाँच घंटे हम आगे होंगे। तो देखो बिल्कुल जो जीएमटी में जब टाइम हो रहा है एक बज के सोलह मिनट, तो उसी समय में पाँच घंटे आगे भारत में छः बज के छियालीस मिनट का समय हो रहा है कहाँ पे, इंडिया में। और अगर आप बिल्कुल टोक्यो में चले जाओगे तो वहाँ पे प्लस नाइन होगा। देखो यहाँ एक बज के सोलह मिनट हो रहे हैं, तो वहाँ पे दस बज के रात्रि, अगले दिन के जो उसी समय उसी दिन रात्रि के क्या हो रहे होंगे, सोलह मिनट, ठीक। तो दस बज के सोलह मिनट हो रहे होंगे। तो इस प्रकार से जो लॉन्गिट्यूड्स होते हैं, लॉन्गिट्यूड से हम क्या करते हैं, टाइम की कैलकुलेशन करते हैं। क्या करते हैं, टाइम की कैलकुलेशन करते हैं, ठीक। इसके बाद ये हमारा टाइम का हो गया। अब देखो why do we have standard time. अब देखो जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि आ, हमारा जो भारत का भी लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड वैल्यू है, देखो है ना, जैसे भारत की जो लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड वैल्यू देखोगे ना आप, तो एट डिग्री से लेके thirty seven degree north latitude है, या तो लेटीट्यूड हो गया। तो हम कौन से जोन में आ गए, हम आ गए टोरिड जोन में। टोरिड मतलब शीतोष्ण, सॉरी ट्रॉपिकल जोन में। तो यहाँ पे हमेशा टेम्परेचर ज़्यादा मिलेंगे। उसी तरीके से जो हमारी लॉन्गिट्यूड वैल्यू है, हमारे देश की जो लॉन्गिट्यूड वैल्यू है ना, वो है 68 डिग्री ईस्ट से लेके 97 ईस्ट तक। तो इससे क्या होगा, इससे टोटल लगभग 30 डिग्री जो है ना उसका डिफरेंस आ जाएगा हमारे इंडिया में। लगभग 30 डिग्री जो लेटीट्यूड है ना उनका अंतर आता है। तो लगभग जो दो घंटे या फिर one hour forty five minute का डिफरेंस आ जाएगा कहाँ पे, गुजरात का जो द्वारका है ना वहाँ से लेके अरुणाचल प्रदेश से। तो हमने क्या किया कि पूरे भारत में एक ही क्लॉक रहे। अगर मान लो जैसे हम हर डिग्री में एक एक क्लॉक बनाएंगे, जैसे हमने 68 डिग्री में एक क्लॉक बना दी जीएमटी से, फिर यहाँ एक क्लॉक बना दी, यहाँ एक क्लॉक बना दी, तो उससे क्या होगा, हमारे देश में डिफरेंट डिफरेंट घड़ियाँ होंगी, डिफरेंट डिफरेंट क्लॉक होगी, तो उससे हमें समय की सही तरीके से हम गणना नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए हमने क्या किया, हमने एक लाइन जो बिल्कुल भारत के मिडिल से होके गुजर रही है, कौन सी, longitude 80 degree and half degree, half east longitude, क्योंकि हमारा जो देश है ना वो ईस्ट कॉन्टिनेंट में है। कहाँ पे है देखो, ये जो ग्रीनविच लाइन है ना, ये रही ग्रीनविच लाइन, ये जीरो डिग्री लाइन है, तो यहाँ पे हमारा देश ईस्ट कॉन्टिनेंट में है। तो हमने जो 82, 82 डिग्री एंड जो हाफ है उसको हमने हमारा स्टैंडर्ड टाइम लाइन डिक्लेयर कर दिया। ये बिल्कुल भारत के मिडिल से होके गुजरती है। तो इसका जो जीएमटी टाइम है, इसका जो जीएमटी टाइम है ना वो कितना है, ग्रीनविच लाइन से साढ़े पाँच घंटे आगे। यदि यहाँ पे देखो आप, जैसे जीएमटी में अगर दोपहर के बारह बज रहे होंगे घड़ी में, तो भारत में उसी समय में साढ़े पाँच होंगे शाम के, है ना। तो जो भारत की जो स्टैंडर्ड टाइम लाइन है ना वो क्या है, 82 degree and half east longitude, ये हमारी स्टैंडर्ड टाइम लाइन है, ताकि जो हमारे देश में एक ही क्लॉक हो और जो टाइम की कैलकुलेशन है ना उनको हम आसानी से कर सकें, क्योंकि जो हमारा देश का जो लॉन्गिट्यूडनल वैल्यू है ना वो काफ़ी ज़्यादा है। आ, देखो one hundred, one hour and forty five minute का डिफरेंस आ जाएगा गुजरात और आसाम में। देखो गुजरात में हमारा विद्यालय Kendriya Vidyalaya Jetpur है, सौराष्ट्र में, बिल्कुल वेस्ट में है। उसी प्रकार से जो मेरा कजिन है ना वो अरुणाचल प्रदेश में एक जगह है तुतिंग, वो बिल्कुल फॉरेस्ट बॉर्डर में है। तो वहाँ पे जो दिन है ना, दिन की शुरुआत ही दो घंटे पहले हो जाती है यहाँ से। तो अगर हम डिफरेंट डिफरेंट क्लॉक यूज करते हैं ना हमारे देश में, तो डिफरेंट डिफरेंट घड़ियाँ होती, तो इसलिए जो है ना हमने एक ही time standard standard time line को यूज किया। ठीक, अब देखो इसके अलावा it is therefore necessary to adopt the local time of some central meridian of country as standard time for the country. In India the longitude of 82 and half degree या फिर बयासी degree तीस minute east is a treated as the standard meridian, है ना। The local time at this meridian is taken as the standard time for whole country. तो ये जो 82 degree and half east है, लॉन्गिट्यूड है, या फिर बयासी डिग्री तीस मिनट जो ईस्ट देशांतर है, यही हमारी जो पूरी कंट्री है उसका क्या है, I S T.
इंडियन स्टैंडर्ड टाइम क्या है? आईएसटी, भारत की मानक समय रेखा। ये देखो ये वाली, ये जो भारत की मानक समय रेखा है ये हमारी, ठीक। तो इस वजह से ताकि हमारे देश में डिफरेंट डिफरेंट टाइम जोन ना हो, एक ही टाइम जोन हो, इसलिए हमने एक ही आईएसटी यूज की, इंडियन स्टैंडर्ड टाइमलाइन को यूज किया है, ठीक। इसके बाद देखो use of latitudes and longitudes. तो देखो हमारी जो मैप है अर्थ का या फिर ग्लोब है, तो ग्लोब में जो मैप में जो हॉरिजॉन्टल लाइन्स हैं, ये, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन्स है ये, इसको तो हम कहते हैं लैटिट्यूड, अक्षांश। उसी प्रकार से ये जो वर्टिकल लाइन है, जो पोल टू पोल है, इनको हम कहते हैं देशांतर या लॉन्गिट्यूड। तो इनका यूज क्या है? अगर इन दोनों को हम एक साथ यूज करेंगे ना तो पता है हम अर्थ में किसी भी एक एग्जैक्ट लोकेशन का पता कर सकते हैं। यानी कि देखो Latitudes का मेन पर्पज, अगर सिर्फ Latitudes की बात करेंगे ना तो वो क्या बताएगा हमें? टेम्परेचर जोन। जो Latitudes है ना, अगर हम सिर्फ लेटीट्यूड लेटीट्यूड की बात करेंगे तो ये हमें क्या बताएंगे? टेम्परेचर जोन। और अगर हम लॉन्गिट्यूड, सिर्फ लॉन्गिट्यूड लॉन्गिट्यूड्स की बात करेंगे तो ये हमें बताते हैं टाइम जोन, है ना। पर अगर हम दोनों का एक साथ यूज करते हैं तो ये हमें बताते हैं लोकेशन। क्या बताते हैं? लोकेशन, यानी किसी भी जगह की सूचना। यानी कि आप जो गूगल मैप यूज करते हो या फिर आप कोई भी ज्योग्राफिकल पोजीशन सिस्टम यूज करते हो, जीपीएस जो यूज करते हो आप, तो उसमें जो यूज होता है ना वो Latitudes एंड लॉन्गिट्यूड की सहायता से होता है। देखो इसको बड़ा आसान एग्जाम्पल से हम समझते हैं। इसके लिए हमने हमारा जो Kendriya Vidyalaya Jetpur है उसके दो स्क्रीनशॉट लिए। किसके? गूगल मैप के। पहला वाला जो स्क्रीनशॉट है ना उसमें तो Latitudes एंड जो लॉन्गिट्यूड्स है ना उसकी वैल्यू आ रही है। दूसरे वाले स्क्रीनशॉट में हमने जो हमारे स्कूल की जो लोकेशन है गुजरात में वो दिखा रखी है। तो देखो सबसे पहले मैंने जो Kendriya Vidyalaya है ना उसको सर्च किया गूगल मैप में, तो सर्च आने के बाद उसको पिन किया, तो उस पिन में मैंने लॉन्ग प्रेस किया ना जब इस पिन में, तो मुझे इसकी लेटीट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड वैल्यू मिली। तो जैसे इसकी जो लेटीट्यूड वैल्यू है ना वो है twenty one degree seven four minute, और इसकी जो, सॉरी जो लेटीट्यूड वैल्यू है वो कितनी है, twenty one degree, sorry twenty one point seven degree latitude, वहीं seventy point fifty seven degree lati longitude इसकी वैल्यू है। किसकी? इसकी। इसी प्रकार से अब देखो जैसे मान लो ये एग्जैक्ट लोकेशन को बताते हैं, जैसे आपने लॉन्गिट्यूड में तो आप इस जगह गए, लेटीट्यूड में इस जगह गए, तो आपको एक पर्टिकुलर लोकेशन मिल जाएगी। तो हमने इसकी सहायता से, गूगल मैप की सहायता से हमने किसकी लोकेशन को देखा, हमारे Kendriya Vidyalaya Jetpur की, और वो कहाँ पे है? राजकोट डिस्ट्रिक्ट में है। तो जो हमारे Kendriya Vidyalaya Jetpur की लेटीट्यूड एंड जो लॉन्गिट्यूड वैल्यू है वो कितनी है, twenty one point seven four degree north latitude and seventy degree point five seven ईस्ट लॉन्गिट्यूड हमारे Kendriya Vidyalaya Jetpur की वैल्यू। और गूगल मैप जो आपको लोकेशन बताता है ना, उसके लिए वो किसको यूज करता है, वो यूज करता है Latitudes एंड Longitudes को। जैसे आपको एक बार और इसमें एक और एग्जांपल बताता हूँ। जैसे कि मान लो मैंने आपसे कहा आप 20 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड और 80 डिग्री ईस्ट Longitude का यूज करो, तो आपको मैं आपसे पूछूँगा कि वो लोकेशन कौन सी होगी, तो आप 20 डिग्री से इस तरीके से एक लाइन खींचोगे वर्ल्ड मैप पे, उसी तरीके से 80 डिग्री की भी एक लाइन आप खींचोगे, तो आपको पता लगा आपकी जो लाइन जहाँ पे मिल रही है, जो ग्रिड जहाँ पे मिल रही है, तो वो एग्जैक्ट लोकेशन होगी इंडिया। देखो 20 डिग्री लाइन से आप गए यहाँ पे और 80 डिग्री जो लॉन्गिट्यूड लाइन है उससे आप गए यहाँ पे, तो आपको कौन सी लोकेशन मिली, इंडिया। उसी प्रकार से हम एक और लोकेशन को स्टडी कर लेते हैं। हम ट्वेंटी डिग्री साउथ लैटिट्यूड से जाते हैं यहाँ तक और 140 डिग्री से आते हैं इस तरफ, तो पता है कौन सा कॉन्टिनेंट आ गया, ऑस्ट्रेलिया। तो Latitudes एंड जो लॉन्गिट्यूड्स का जो जॉइंट जब हम यूज करते हैं ना एक साथ, तो उससे हमें जो एग्जैक्ट लोकेशन है ना किसी भी जगह की, उस लोकेशन की हमें जानकारी मिलती है। तो इस प्रकार से हम जो Latitudes और Longitudes दोनों है ना, उनकी सहायता से हम लोकेशन की जानकारी भी जुटा लेते हैं। तो ये हमारा जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो गया है। तो एक बार हम इसका फाइनल रिवीजन कर लेते हैं। पहले वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो इस वीडियो में हमने सबसे पहले ग्लोब को जाना। ग्लोब एक मिनिएचर फॉर्म है किसका, हमारी अर्थ का, जो कि बिल्कुल कंट्रीज, कॉन्टिनेंट, ओशन सबको शो करता है करेक्ट साइज में। इसके बाद हमने एक्सिस ऑफ the earth को जाना, तो एक इमेजनरी लाइन है जिसके, जिस लाइन के, जिसी लाइन पे ये जो अर्थ है ना वेस्ट से ईस्ट रोटेशन करती है। इसके बाद हमने Latitudes को जाना। Latitudes जो इक्वेटर लाइन है, इमेजनरी लाइन, इसके पैरेलल होते हैं north pole and south pole तक, तो इनको Latitudes कहते हैं, है ना। फिर जो इंपॉर्टेंट जो पैरेलल लाइन उनमें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, twenty three degree and half north latitude, tropic of Capricorn है, आर्कटिक सर्कल है, अंटार्कटिक सर्कल है, है ना। इसके बाद हमने पोल ऑफ the earth को जाना, तो जो 90 डिग्री नॉर्थ में और 90 डिग्री साउथ में जो है लास्ट पॉइंट, उनको हम कहते हैं पोल, ठीक। इसके बाद हमने north latitude and south latitudes को भी स्टडी किया, ठीक। इसके बाद हमने इक्वेटर को जाना और उसके जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और जो सदर्न हेमिस्फीयर है उसको जाना। तो इक्वेटर से नॉर्थ का जो पूरा हाफ कॉन्टिनेंट, हाफ जो हेमिस्फीयर है उसको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कहते हैं, नीचे का सदर्न हेमिस्फीयर कहते हैं। हीट जोन को हमने जाना, जहाँ पे पूरे साल टेम्परेचर ज़्यादा होते हैं उसको टोरिड जोन कहते हैं। जहाँ पे न तो ज़्यादा ठंडा होता है न ज़्यादा हीट हॉट होता है उसको कहते हैं टेम्परेट जोन। और जहाँ पे बिल्कुल पूरे साल आइस फॉर्म में वाटर होता है या फिर काफ़ी ज़्यादा सर्दी होती है उसको कहते हैं फ्रीज जोन। इसके बाद हमने लॉन्गिट्यूड्स को जाना। तो हमने जाना पोल टू पोल जो वर्टिकल लाइन होती है इमेजनरी अर्थ के ग्लोब में, अर्थ के मैप में, तो उसको कहते हैं हम लॉन्गिट्यूड्स। ये टोटल कितनी होती है? 360 डिग्री। इसके बाद हमने लॉन्गिट्यूड्स एंड टाइम्स को जाना, तो जो लॉन्गिट्यूड है ना उसी से हम जो टाइम की कैलकुलेशन निकालते हैं। तो इसमें हमने स्टडी किया कि जो अर्थ है ना 360 डिग्री घूमती है कितने घंटों में, 24 घंटों में। तो 50 डिग्री का मतलब होगा एक घंटा। उसी प्रकार से एक डिग्री की वैल्यू कितनी आएगी, फोर मिनट। फिर इसके बाद हमने जो हमारी Kendriya Vidyalaya Jetpur की जो क्लॉक थी, वर्ल्ड क्लॉक, उसकी सहायता से भी हमने जो जीएमटी और जो टाइम लोकेशन है ना, वर्ल्ड क्लॉक है, उसको हमने जाना। इसके बाद हमने स्टैंडर्ड जो टाइम लाइन है हमारे इंडिया की, या फिर जिसको इंडियन स्टैंडर्ड टाइम भी कहते हैं आईएसटी, उसको भी हमने समझा। और इसके बाद हमने use of latitudes and longitude का किस प्रकार से हम एग्जैक्ट लोकेशन प्राप्त कर लेते हैं तो उसको जाना। जैसे हमने जाना कि हम 80 डिग्री से ऊपर की तरफ और 20 डिग्री से आएंगे तो हमारा इंडिया आ जाएगा। ग्रिड फॉर्म को हमने समझा। और इसके अलावा हमने गूगल मैप की सहायता से भी जो हमारा केंद्रीय विद्यालय उसकी केस स्टडी हमने देखी। तो इस प्रकार से हमने जो चैप्टर है ना उसको पूरा कंप्लीट कर लिया है। जो फर्स्ट वीडियो है इस चैप्टर का, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.